तो day one को मैं spawn हो जाता हूँ एक village के अंदर में वो भी एकदम छोटे से रूप में वो भी iron golem के तो मैं सबसे पहले आज़े बाज़े देखता हूँ और यहाँ मुझे दिखता है एक villager और इसको देखके मैं थोड़े देर इससे बात करनी ही गोजिश करता हूँ लेकिन यह लोग आ जाते हैं इस village में हमला करनी के लिए तो इनको देखके मैं सबसे पहले भागने लगता हूँ क्योंकि इन लोग ने मेरे अंदर भाई बहुत सारी तीर घुसा दिये थे तो यहां से आगे जाने के बाद यहाँ पर वापस से वही वाला जो iron golem था वो मेरे पास आता को लेकिन भाई मेरे अंदर उत्ता जादा जान नहीं था तो यहां मुझे यहां से भागना ही पड़ता हूँ एकदम से क्योंकि यहां मुझे कोई देख नहीं रहा था यहां और मुझे खाने की बहुत ज्यादा अच्छी जरूरत थी लेकिन यहां पर कुछी देर के बाद भाई वा आरन गोलम बहुत सारे लोगों को मारता है लेकिन उसके बाद वो भी शहीद हो जाता है तो भाई यहां पर आग भी लगा दिये थे इन पिलेजर लोगे ने भाई कुछ ज्यादा ही खतरनाक थे यह लोग तो मैं यहां से भाग लेता हूँ क्योंकि यार मैं यहां था ही नी तो मुझे इसकी बात सुननी पड़ती है और फिर मैं इसको फॉलो करना चालू कर देता हूँ और उसके बाद यह मुझे लेकर आ जयता है अपना आउट पोस्ट पे और यहां पे इसने एक पिंजरा बना कर रखा था भाई इसी के अंदर मुझे रखेगा और यह नी तो तुम मारे जाओगे सबसे पहले मैं यहां पे इस दुनिया के सारे विलेजर्स को फोड़ूँगा और फिर तुमको मारूँगा फिर उसके बाद यह मुझे खाना भी देता है थोड़ा अच्छा भी था यह लेकिन यार यहां से चला जाता है और यार मुझे इसको म मैं इससे बात करता हूँ तो यह मुझे बताता है कि यह मुझे यहां पे छुडाना है लेकिन इसके पास ज्यादा टाइम बचा नहीं है जिंदा रहने के लिए तो यह मुझे फॉलो करने बोलता है इसको तो मैं भी इसके पीछे भागना चालू कर देता हूँ क्योंकि यह यहां पर और पिलेजर स्पॉन हो रहे थे और फिर यह मुझे ला देता है एक तो यह केव में पहुचने के बाद यह मुझे बताता है कि यह उसी विलेज का एक गोलम है जो कोई काम से बाहर गया था और यह जैसी वापस आता है तो इसको भाई पूरा वो विलेज राक राक क्राफटी जली व से बना लेता हूं इक क्राफटी टेबल और कुछяж सबसे पहले में अपने खाने का जुगाड करूँगा और तब और भी मेरे पीछे एक creeper फुट जाता है वो तो अच्छा हो हूँ मैं iron golem हो तु भाई मैं मरा नी तो फिर मैं अपने खाने के लिए हर चीज बना लेता हूँ और एक pickax बना के जल्दी से चलते हैं आगे के तरफ थोड़ा बहुत explore करने के लिए और आगे जाने के बाद मैं स सीधा उसी outpost में घुषता हूँ और भाई उसी राक्षास को ढूड़नूगा और मैं उसको अभी खतम कर दूगा और यहार यहार पे कुछ अजीबो गरीब चीजे गीरी थी अब मुझे नहीं पता उसका क्या कर सकता हूँ मैं तो जाने तो हम लोग सबसे पहले यह पूरे उसको पता चलिया होगा कि मैं किता पावर्फुल हो चुका हूँ और फिर मैं यहार से जल्दी से नीचे कूथता हूँ और भाई यहां पर एक दो लोग और थे तो इन लोग को भी सबसे पहले निप्टाओंगा मैं और जाओंगा आगे के तरफ और आगे जाने के बात भी यहां पर बहुत सारे पिलेजर बाकी थे लेकिन अब मैं सब को थोड़ी ना मार सकता हूँ यह लोग बिना रुके स्पाउन हो रहे थे तो मैं चलने आता हूँ आगे के तरफ और यहां पर रात होने वाली थी तो मैं सोच रहा था कि यहार मुझे चाहिए अपने रहने के लेकुछ जगे एक अच्छा सा घर तो इसलिए मैं यहां पर पूरे वुड्स माइन कर लिए लेकिन यहां पर रात हो जाती है तो मैं अभी तो घर नहीं बनाने वाला था क्योंकि कोई भी आके मुझे मार सकता है इसलिए मैं पानी के अंदर बैट जाता हूँ आराम से और अगले दिन सुब है मैं यह जगे अच्छी सी देख लेता हूँ और यहां पर अपना घर बनाना चालू कर देता हूँ और सबसे पहले हम लोगे पूरे घर को बना के तुम लोग मुझे बताना कमेंट में कि यह मैंने कैसा बना है बहुत जादा बेसिक है तुम लोग को सच अब मुझे नहीं पता यह कौन सा गलिस्त था तो यहां के आइरन गोलम से मैं बात करता हूँ और मैं इसको समझाता हूँ कि तुमारे उपर बहुत बड़ा एक आकाल आने वाला है जो कि यह पूरा कवर कर लेगी इस विलेज को और यहां पर कोई भी हमला नहीं कर पाएग और मैं भी बोलता हूँ कि मैं भी थोड़ा बहुत माइन करके लाई लूँगा और इस विलेज में भाई एक और गोलम था और बहुत सारे लोग थे और यह जो विलेजर से हैं ना इनको हमको लोग को ट्रेन करना है बाद में इनको सोलजर बना देंगे हम लोग अब जाने तो अभी तो नहीं कर सकते हैं अभी उत्ता टाइम नहीं है तो सबसे पहले हम लोग अपना काम करने चलते हैं और मैं सीधा खुच जाता हूँ इस रवीन के अंदर और यहाँ पर एक एक करके यहाँ थोड़ा बहुत माइन करूँगा मैं लेकिन उससे पहले मेरे पास बेटा है मतलब एक पिग है तो फिर मैं उसके पास जाता हूँ और इससे बात करता हूँ और भाई मेरे साथ वैसे भी रहने अकेलिए कोई नहीं था तो मैं इसको बोलता हूँ कि भाई तुम यह जो पीछे में तुमारे यह इगलू है ना भाई उसके अंदर एक बंकर है तो तुम उसके अंदर जाके अगर मेरे लिए वह आले समान लालोगे क्योंकि वहाँ पे गोल्डेन एपल मिलता है तो तुम मुझे लाके अगर वह दे दोगे तो मैं तुमको अपने साथ अपने घर में रखूंगा और हम दोनों दोसके समान रहेंगे जिंदगी भर और उ मुझे तो उनसे कोई काम नहीं था तो इसने मेरे लिए नीचे से आर्मर लेकिया एक पूरा आरेन का और दो गोल्डन एपल भी लाया था तो यह मैं बोलता हूं कि भाई अब तुम यहाँ पर रहने कि तुमको कोई जर्वत नहीं अब तुम चलो मेरे साथ मेरे बड़े व वह काम निप्टा कहता हूं और फिर तुमसे मिलूँगा तो मैं इसको यहाँ पर बंद करके चले आता हूं उसी विलेज में और उस विलेज में बाई में जैसे यह पॉसता हूं तो मुझे दिखता है कि यह वाले गोलम ने यहाँ पर काम भी चालू कर दिया है बहुत ज़ पूरे bricks है तो उसके बाद मैं अपने काम पर लग जाता हूँ यहाँ पर जल्दी से जाके मैं यहाँ पर पूरा mine मतलब इसको लगाना चालू कर देता हूँ पूरा wall बना चालू कर देता हूँ इस village के और उसके बाद हमने एक बहुत भयानक सी entrance बनाया था मैंने यह मेरा design है अब जाने दो ignore करो उस बात को और फिर मैं इस golem को बताता हूँ कि मेरा एक दोस्त है pig वो दूसरे वाले घर में रहता है उसको भी मैं यहाँ पर ला लेता हूँ हम लोग सब लोग साथ में रहेंगे यहाँ पर एक साथ तो प्रोटेक्शन में रहेंगे तो फिर यहाँ से चल जाते हैं अंदर के तरफ उस villager को सिखाने के लिए उनको soldier बनाने के लिए तो मैं भी यहाँ से निकल जाता हूँ अपने घर के तरफ और घर आने के बाद मुझे दिखता है कि यहाँ बहुत सारे pillager लोगों ने यहाँ पर अटैक कर दिया है और मेरा घर जो था भाई य उपर आग लग जाती है तो सबसे पहले मैं पानी में नहा के आता हूँ और एक एक करके इन लोग को भी मैं निपटाता हूँ यहाँ पर बहुत पावर में और उसके बाद मुझे सामने में दिखता है यही वाला घर और यहाँ पर यह सूर था यह मुझे कुछ तो बोर रह कि इसके भाई को उनलोगों ने किड्नैप कर दिया वो लोग इसके साथ क्या करेंगे मतलब इसके भाई के साथ तो फिर मैं इसको बोलता हूँ कि यार टेंशन मतलो मैं तुम्हारे भाई को पक्का छुडा के लाओंगा अब यही तो बोल सकता था और मेरे पास कोई option भी न है तो फिर इसको मैं बुला के पूसता हूँ कि तुम क्या है उन पिलेजर का पता जानते हो जिसने मेरे दोस्त को ले गए और यह बोल रहा था कि यह उसके पता जानता है और इसके भी भाई बहुत ज्यादा अलग मैंटर चालिए पिलेजर लोगों से इसलिए उनका बुर चले जाओ तुम अकेले जाके लड़ो क्योंकि अभी इसके अंदर उती हिम्मत नहीं तो यहां से वापस चले जाता है जंगल में अपनी जिए गया या पता नहीं मुझे यह कम मिलेगा तो फिर मैं यह वाला पूरा परवत चड़ता हूँ और बहुत सारे पिलेजर दिखत चले जाता हूँ दूसरे वाले फ्लो रुप्र यहां पर भी कुछ पिलेजर थे तो इन लोग को निम्टाता हूँ और उसके बाद यह बहुत ज़्जादा बेकार लगता है लेकिन कुछी देर में मर जाता है और भाई यह देखके न मेरा पूरा धिमागख हो जाता है क्यो अभी भी मुझे वहला पिलेजर नहीं मिलता है जिसके हाथ में बॉम था लेकिन मैं उसका वेट करता हूँ यहाँ पूरा दो दिन तक के और दो दिन बाद वो कहीं से आता है यहाँ और भाई यह जगे देखके शायद वो घबरा गया था क्योंकि एक भी पिलेजर इसको दम था क्योंकि यह एक एक बार भाई मेरे पाच पाच हेल्थ ले जा रहा था तो यहाँ पर जैसे दैसे मैं बहुत सारे ब्रेट खा खा के पूरा गोल्डन एपल खा के इसके साथ फाइट करता हूँ लेकिन इसके अंतर बहुत ज्यादा ही दम था तो फिर मैं यहाँ पे उसी विलेज में और भाई यहाँ पे बारीज रुखने का नाम ही नहीं ले रही थी लेकिन यहाँ बहुत ने के बाद मुझे दिखता है कि यहाँ का एंट्रेंस बहुत ज़्यादा अच्छा हो चुका है और यहाँ का बारीज था वैसे मेरे बोलते बराबर ही हट जाती है और फिर मैं इस विलेज के अंदर घुसता हूँ और अंदर जाने के बाद मुझे दिखता है वई-वाला गॉलम और मैं इसको बोलता हूँ कि मैंने उस बिलेजर को मार के खतम कर दिया है जिसके हाथ में बॉम रहता था और अब हम लोग को भाई छेड़ने के लिए कोई न कर पा रहा था और ये मुझे बताता है कि ये कोई भी चीज तुमारे लिए पता कर सकता है क्योंकि ये छोटा से है कोई इसको देख नहीं पाता है और ये स्पाय बहुत अच्छा करता है और फिर उसके बाद मुझे एकदम से दिखता है कि यहाँ पर हमारे उपर रेड हो तो यह तुरांत भागता है यहां पर लड़ने के लिए लेकिन एकदम से आता है एक बहुत तेजी से भागता है वह पिलेजर वो इसको मार के खतम कर देता है सिर्फ एक ही शौट में तो यार मैं कुछ कर नहीं सकता था मैं यहां से भागने कोशिश करता हूं और मुझे सकता है तो मुझे यहां से थोड़ा साइड होना पड़ता है सबसे पहले मैं यहां पर चल जाता हूं और भाई इसके बाजू से में निकलता हूं तो मैं बस यहां पर भी मरते मरते बचाओं तो यार मुझे समझ गया था कि मुझे यहां से भागना पड़ेगा तो मैं यहा अब मैं यहां से भाग पाया और मैं यहां से निकल जाता yet के बाद मैं नोटिस करता हूं कि यहां पे मेरे 10 हाट वो गायब होच sentiments हैं अजीब सा जगे और यहां पर भाई वाला पिक था जो की था उसका भाई और मैं इसको बोलता हूँ सॉरी लेकि यह मेरी बात सुनके चला जाता है क्योंकि यह बहुत ज़्यादा उदास था क्योंकि इसका भाई मर चुका है अब अब मैं क्या ही बोलू अब कुछ कर नहीं सकता था मैं लेकिन जाने दो अब यह मुझे अजीब सी चीज दिखती है उस तो मैं उसको तोड़ कर देखता हूँ तो यह कोई अजीब सी चीज थी तो आगे जाने के बाल मुझे दिख जाता है वही गोलम वापस आ जाता है मेरे स इसको पता चल जुगा है कि वो villagers क्यों आ गये थे तो ये मुझे बताता है कि इसके पीछे वो bomb वाले जगे पर यह शायद तुम लोग को यादी होगा क्योंकि वैर यहाँ पर मैंने उस राक्षस को मारा था वो पहले वाले पिलेजर को और मैं इसको बोलता हूँ कि आज राथ हमको यहाँ पर stay करना पड़ेगा और कल सुबह हम लोग सास कैसे ले रहा है मुझे नहीं पता लेकिन यार कुछ भी बोलो ये बहुत जादा क्यूट है हमारा कॉपर गोलम तो मैं भी यहां पर थोड़ी देर में सोने वाला हूँ तो यहां पर जल्दी से इसके बाजू में पोर्शन ही नहीं बनाएगी मेरे हल्द बढ़ने के लिए इसलिए मुझे बोलता है कि मुझे अकेले जाके इससे बात करने पड़ेगी और इसको भी कोई काम है तो यह वहां पर चला जाएगा वापस और फिर उसके बाद मैं सीधा घुसता हूँ इस विच के हट में और फिर इसको एक magical item भी चाहिए तो यह सब बोल के यहां से चलिया आती है और यह मुझे बोल रही थी कि यह सब चीज़े अगर लाके मैं इसको दूंगा तब ही वह portion बना पाएगी तो फिर मैं यहाला book खुल के देखता हूँ और मुझे दिखता है कि इसको चाहिए 10 redstone, 10 diamond, 10 iron और एक magical item और वो मुझे किदर मिलेगा वो तो उसने मुझे बता दिया है लेकिन मुझे यह सब चीज़े तो इस tower में मिल जाएगी इता मुझे पता था तो फिर मैं यहां पर जल्दी से घुश जाता हूँ अंदर और यहां जाने के बाद मुझे पता चलता है कि यार मेरा size कु जाएगी तो मैं इसको सारी चीज़े समझाता हूँ कि मुझे उस विचने वाली book देती और यह copper golem जैसे यह सारी बाते समझ जाता है वैसी चले आता है खुद यह उपर और उपर जाने के बात भाई यह बहुत जादा भयानक आजमी था मुझे अब पता चलता है क्योंकि यह दिखने में सिर्फ छोटा सा था लेकिन यह spy बहुत अच्छा करता था और भाई यह लोगों को मार भी देता था बहुत असानी से और यह जल्दी से chest के अंदर से loot के आ जाता है नीचे के तरफ और नीचे आके भाई मुझे बताता है कि इसने बहुत असानी से उसको मार लिया है और भाई मुझे बहुत ज़्यादा प्राउट था इसके उपर क्योंकि यह दिखने में चोटा था और गोलम लोगों का नाम रोशन करता है और फिर उसके बाद यह मुझे हर चीज़े दे देता है जो चीज़े मुझे चाहिए थी और अब जो एक चीज बाकी है ज बहुत सारी लूट करता हूँ तो मुझे अच्छी चीज़े मिल जाती है और फिर मैं आता हूँ इसके साथ लड़ने के लिए लेकिन यह कुछ ज्यादा ही खतरना था तो मैं यहां पर मुझे अपना गोल्डन एपल खाना पड़ता है और भाई बुरे गोल्डन एपल मेरे चाहिए उस विच को और फिर उसके बाद मैं इसको लेके चलता हूँ बस भी मैं लेके जाई राता उत्ते में कॉपर गोलम आ जाता है और मैं इसको बोलता हूँ कि हम मैं जाने वाला हूँ विच के पास वो portion लेने और भाई उसके बाद हम दोलो मिलके मारने चलेंगे उस guardian तब तक तुम उसके बारे में पता कर लो तो अभी है जा चुका है हमारे वई वाले घर में और उसके बाद मैं यहांसे निकल जाता हूँ विच के घर के पास और जल्दी से आके इसको मैं सब से पहले बोलता हूँ और तभी में पोर्शन बनाऊंगी तुमारे लिए तो मैं यहां पर कुछ दिर खड़ा था और वेटी कर रहा था और कुछ दिर में आ जाती है विएचे कुछ दिर नहीं यहां पर 3 घंटे से खड़ा ही था मैं हमारा भाई गोलम था ना वो आकिस से लड़ना चालू कर जा है लेकिन ये एक ही शॉट में हमारे कॉपल गोलम को मार देता है तो कमेंड में लिख देना रेश्चिन पीस गोलम और अब मैं तो इस राक्षास को मार के रहूंगा क्योंकि मेरा यहां पर दिमाग खराब हो गया तो मुझे दिखता है वही वाला घोड़ा जो कि स्टार्टिंग में तुमने देखा था वीडियो में फिर में यारे मुझे आके एक दे देता है बहुत अच्छी स्वार्ड और भाई मैं सीधा इस ये डार्क वाले स्वार्ड से इसको मारने जाता हूं और हम मुझे पता थ करते हैं लेकिन अच्छाई की जीत हुई और अगर ये वीडियो देखने में तुमको मजा आया तो चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक कर दो और दूसरी वीडियो भी